नमस्कार दोस्तों, practical express technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों, आप लोग हमेशा हमसे रिक्वेस्ट किए हैं कि सर आपके साथ में हमको ड्यूटी करना है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा। तो दोस्तों अभी मैं आप लोगों के लिए ऑफर भी लेके आया हूं और electrical interview में क्या-क्या क्वेश्चन पूछेगा इसके बारे में भी बता दूंगा। और इससे पहले भी देखिएगा, मैं जो electrical interview का वीडियो बनाया था उस वीडियो को तो ऑलरेडी आप लोग देख भी लिए हैं और बहुत सा फ्रेंड हमसे बोला भी है कि आपका वीडियो देखने के बाद इंटरव्यू देने गए थे, हमारा सिलेक्शन हो गया है। तो दोस्तों पहले ऑफर के बारे में बता देता हूं, उसके बाद मैं आप लोगों को क्वेश्चन के बारे में भी बता दूंगा। तो क्या होगा, मैं आप लोगों के साथ प्रैक्टिकल नॉलेज शेयर करता हूं, ठीक है, और आप लोगों के अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रखता हूं। देखिएगा मेरा youtube channel में बहुत सा फ्रेंड जो है कमेंट करता है कि सर आपका वीडियो देखने के बाद हम लोगों के अंदर में जितना सारा डाउट था सारा डाउट क्लियर हो गया। और अभी तो और भी अच्छा है, मैं खुद जिस कंपनी में अभी नया ज्वाइनिंग किया हूँ वहाँ टोटली आपका इलेक्ट्रोथर्म का पैनल है, इलेक्ट्रोथर्म का भी है। और आप लोगों का और भी एक रिक्वेस्ट था कि जो इलेक्ट्रोथर्म का डाइफोस का नया पैनल आया है, कोई कोई इसको डिफॉग भी बोलता है, कोई इसको डिफॉस भी बोलता है, मतलब जिसका जो मर्जी हो बोल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन चाहे नया पैनल रहे इलेक्ट्रोथर्म का या पुराना पैनल रहे, हर टाइप का वीडियो और उसका फॉल्ट के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। और जितना सारा फ्रेंड मेरे साथ में ड्यूटी करेगा, जो भी क्वेश्चन है बहुत आसान से आप मेरे से पूछ सकते हैं, आपके अंदर में मैं कुछ भी डाउट नहीं रखूंगा। ऑलरेडी मैं आप लोगों को बताया हूं कि मैं खुद कोशिश करूंगा जितना हो सके आप लोगों का हेल्प करने का। अभी जितना सारा electrician मेरा व्हाट्सएप ग्रुप में है या मेरा youtube channel देखते हैं, टोटल electrician का ही मैं ऑफर बता रहा हूं। तो पहले ये ऑफर किसका है वो जान लेता हूँ। जितना सारा फ्रेंड induction furnace में ड्यूटी कर रहे हैं वही सब electrician का ऑफर है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एसएमएस, ठीक है। और एसएमएस का एक्सपीरियंस रहेगा तभी आप क्या कीजिएगा, मेरा व्हाट्सएप में बायोडाटा या रिज्यूम सेंड कीजिएगा। और इसके लिए आपको क्या ज़रूरी है, इसके लिए आपको सात से आठ साल का जो प्रैक्टिकल नॉलेज होता है, मतलब जो आप काम कर रहे हैं वो प्रैक्टिकल नॉलेज आपको होना ज़रूरी है। इस जगह में एक चीज़ होता है कि आपके पास छः साल या सात साल का भी एक्सपीरियंस है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन एक्सपीरियंस आपका induction furnace का ही चाहिए, जिसको हम लोग एसएमएस बोलते हैं, ठीक है। अभी इस जगह में दो नंबर में आ जाता है कि सर जो आप कंपनी में ड्यूटी कर रहे हैं, अगर हम लोगों को ड्यूटी मिलेगा तो उस जगह में हमको कॉन्ट्रैक्ट में मिलेगा या कंपनी से मिलेगा, और कंपनी से मिलेगा तो क्या-क्या फैसिलिटी मिलेगा। तो दोस्तों कंपनी से ही आपको ड्यूटी मिलेगा, कंपनी का जितना सारा फैसिलिटी होता है सारा फैसिलिटी आपको मिलेगा। अभी एक दो फैसिलिटी के बारे में मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, जैसे पीएफ कटेगा कि नहीं कटेगा, ईएसआई मिलेगा कि नहीं मिलेगा, जो पीएल का छुट्टी मिलता है, नेशनल हॉलीडे मिलता है, या संडे में छुट्टी मिलेगा या नहीं मिलेगा, मतलब ये जितना सारा फैसिलिटी है टोटल फैसिलिटी आपको मिलेगा। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तीन नंबर में आपको इंटरव्यू के लिए आना पड़ेगा। इंटरव्यू जब दीजिएगा उसके बाद ही आपको कितना पेमेंट मिलेगा वो बता दिया जाएगा, ठीक है। अभी बहुत सा फ्रेंड है, मान लीजिए कि जो सिस्टमेटिक प्लान में ड्यूटी नहीं किए हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट में ड्यूटी कर रहे हैं, ज़्यादातर क्या होता है induction furnace में देखिएगा ठेकेदार, मतलब जिसको हम लोग कॉन्ट्रैक्ट बोलते हैं, इसी में हम लोग ड्यूटी करते हैं। इसमें हम लोग को क्या मिलता है पहले वो जान लेता हूँ। आप अगर सीनियर electrician में ड्यूटी कर रहे हैं तो कोई कंपनी में बाईस हज़ार मिलता है, कोई कंपनी में पच्चीस हज़ार मिलता है, किसी कंपनी में अठारह हज़ार भी मिलता है, ठीक है। सिर्फ पेमेंट ही मिलता है, उसके साथ आपको और कुछ फैसिलिटी नहीं मिलता है। अगर आप मेरे पास आइएगा तो टोटल फैसिलिटी भी मिलेगा, और ये जो पेमेंट है ये सब पेमेंट एक होता है क्या कि बेसिक पेमेंट हमको कितना मिलेगा, हाथ में कितना पैसा मिलेगा, वो भी जानना जरूरी है। तो ये जितना सारा डाउट है सारा डाउट देखिएगा मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ क्लियर कर देता हूँ। अगर आपको बाईस हज़ार पेमेंट मिलेगा तो इसके साथ तो कंपनी का फैसिलिटी जो जो रहेगा सब कुछ ऐड होगा, तो यही जो बाईस हज़ार पेमेंट है ये आपका तीस हज़ार तक भी पहुँच सकता है, छब्बीस हज़ार भी पहुँच सकता है, अट्ठाईस हज़ार भी पहुँच सकता है। अगर मान लीजिए आप बहुत बढ़िया इंटरव्यू दिए हैं तो इस जगह में आपका पेमेंट छब्बीस हज़ार लगाया, छब्बीस हज़ार मतलब ये पेमेंट चला जाएगा पैंतीस हज़ार के आसपास। क्या कि इसके साथ जितना सारा फैसिलिटी है जब ऐड कीजिएगा तभी, ये ठेका वाला नौकरी नहीं है, ये कंपनी का नौकरी है, ठीक है। और सिस्टमेटिक प्लांट के साथ है, और सिस्टमेटिक आपको मेंटेन भी करना है और मेंटेन करके ड्यूटी भी करना है। अभी चार नंबर में आ जाता है, बहुत सा फ्रेंड का ये डाउट है कि सर मेरे पास तो सात आठ साल का एक्सपीरियंस है, लेकिन हम पढ़ाई लिखाई नहीं किए हैं, तो हमको ड्यूटी मिलेगा या नहीं मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा, उसके लिए तो मैं हूँ ना। आप लोगों को मैं क्या शिक्षा देता हूँ कि अगर आप पढ़ाई लिखाई नहीं भी किए हैं और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपके पास है और सात आठ साल का एक्सपीरियंस है, तो आप भी मेरे पास आके आराम से ड्यूटी कर सकते हैं। अभी और इस जगह में और एक डाउट रहता है कि सर हम आईटीआई भी नहीं किए हैं, डिप्लोमा भी नहीं किए हैं, पढ़ाई लिखाई भी बिल्कुल भी नहीं किए हैं, सिर्फ हमारे पास प्रैक्टिकल नॉलेज है, किसी के पास दस साल का है, किसी के पास आठ साल का है, तो हमको मिलेगा कि नहीं मिलेगा आपके पास काम करने का मौका?
तो मैं बोलूँगा आप बिंदास होकर हमको बायोडाटा सेंड कीजिए और आराम से आप आइए। मैं आपको कन्फर्म बता रहा हूँ कि आपको जॉब मिल जाएगा, कुछ भी दिक्कत नहीं होता है। लेकिन जब आप इंटरव्यू दीजिएगा थोड़ा सा अच्छा से देना है, जैसे क्या क्या क्वेश्चन के बारे में पूछेगा वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। तब क्या होगा, जितना हो सके दोस्तों आप लोगों को हेल्प मिलेगा। अब सेम टू सेम तो मैं बता नहीं सकता हूँ कि क्या क्या क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन अंदाज़ा करके बता सकता हूँ कि क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके ऊपर देखिएगा, मैं तीन को ऑलरेडी वीडियो बनाया था, तीनों वीडियो को जितना सारा फ्रेंड देखा है और जितना सारा फ्रेंड मेरा व्हाट्सएप में बात करता है, व्हाट्सएप ग्रुप भी मेरा है, ठीक है, तो सबसे मैं पूछ भी लेता हूँ कि क्या क्या क्वेश्चन पूछा है। जो जो क्वेश्चन मैं बताता हूँ प्रैक्टिकल नॉलेज के बारे में, मैं देखता हूँ ज़्यादातर वही क्वेश्चन आप वही मतलब रिपीट कर करके पूछता रहता है। अभी इस जगह में दोस्तों आप लोगों को कुछ भी डाउट नहीं होना चाहिए, induction furnace का एक्सपीरियंस रहेगा तो आप आ जाइएगा, ठीक है। और अभी और एक अच्छा चीज़ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, इस कंपनी में टोटली आपका इलेक्ट्रोथर्म का पैनल है, ठीक है। और जो आपका नया पैनल डाइफॉस वाला पैनल है, जिसको हम लोग डिफॉग भी बोलते हैं, डिफॉस भी कोई कोई बोलता है, मतलब जिसका जो मर्जी हो अपना मतलब जो नाम सेटिंग हो गया वही नाम से बोलता है। तो इलेक्ट्रोथर्म का पैनल है, तो इससे क्या क्या क्वेश्चन पूछेगा वो भी जानना जरूरी है। तो अभी दोस्तों इस जगह में आपको बिल्कुल भी कुछ भी डाउट नहीं रखना है, ठीक है। और एक बात होता है कि सर कंपनी हमको रहने के लिए रूम देगा कि नहीं देगा, रूम मिल जाएगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। और एक महीने का खाना आपको तीन सौ रुपये के आसपास में मिल जाता है, मतलब एक टाइम का। बा-, बाकी जो है मान लीजिए कि आप नाश्ता कर रहे हैं या रात में खाना खा रहे हैं तो उसका भी तो अलग चार्ज जोड़ेगा ना। लेकिन जब आप ड्यूटी में रहिएगा तो तीन सौ रुपया में आपको खाना मिल जाता है। मतलब मैं आप लोगों के साथ देखते हैं कि पूरा फ्री होके फ्री माइंड में ही बात करता हूँ। अभी क्वेश्चन क्या क्या पूछेगा तो ऑलरेडी मैं आप लोगों को बताया हूँ कि जो कंपनी में आप इंटरव्यू देने जाइएगा तो पहला क्वेश्चन रहता है कि जो कंपनी से आप आ रहे हैं वो कंपनी आप क्यों छोड़ना चाहते हैं, पैसा के लिए छोड़ना चाहते हैं या आपका दूसरा कोई प्रॉब्लम है, वो आप पहले आप बताइए, ठीक है। अभी दो नंबर में आ जाता है कि आप induction furnace में काम किए हैं तो इलेक्ट्रिक ओवरहेड क्रेन में काम किए हैं या नहीं किए हैं। अगर किए हैं तो मतलब कौन-कौन सा क्रेन में किए हैं, वो क्रेन का नाम क्या है। जैसे कोई डब्ल्यू एम आई में काम किया है, कोई साइको में किया है, कोई इलाइट में किया है, लेकिन घुमा फिरे का आप देखिएगा सब क्रेन का वायरिंग थोड़ा अलग-अलग टाइप का रहता है। तो क्वेश्चन क्या पूछता है कि जो डब्ल्यू एम आई का क्रेन था इसमें आपका कितना वोल्ट का कंट्रोलिंग था, एक सौ दस वोल्ट का था या दो सौ तीस वोल्ट का था। छोटा-छोटा क्वेश्चन पूछता है, ज़्यादा बड़ा नहीं पूछता है। बड़ा क्वेश्चन क्या पूछता है, इस जगह में हम लोगों को चाहे कोई भी कंपनी का क्रेन रहे, मेन हॉस्ट, एक्जुलरी हॉस्ट, ठीक है, और एल टी और सी टी, ठीक है। तो ये जो चार गो पैनल है इसमें से आप कोई भी एक डायग्राम बना के समझाइए, और नहीं तो और एक क्वेश्चन पूछा है पी पैनल, ठीक है।
तो जिसको हम लोग प्रोडक्टिव पैनल बोलते हैं, तो चाहे आपका मेन होस्ट का हो, एक्सुलरी होस्ट हो, लॉन्ग ट्रैवल हो, क्रॉस ट्रैवल हो या प्रोडक्टिव पैनल, कोई भी एक पैनल का आपको बहुत अच्छा जो आता है उसी पैनल का ड्राइंग बना के आपको समझाना है। मतलब प्रैक्टिकल बना के दिखाना नहीं है, ड्राइंग बना के समझा दीजिएगा, उसी में नौकरी मिल जाता है। अभी तीन नंबर में आ जाता है कि जो हम लोग स्टार्टर यूज करते हैं, स्टार डेल्टा हो गया, ठीक है, और आपका रिवर्स फॉरवर्ड हो गया और एक डॉल हो गया। तो इसमें से मतलब मैं जितना सारा बता रहा हूँ इसमें से कोई एक एक पूछेगा, एकदम पूरा नहीं पूछेगा। अगर आप स्टार डेल्टा का ड्राइंग बना के समझा रहे हैं तो जिस तरह से मैं स्टार डेल्टा का ड्राइंग बना के ऑलरेडी वीडियो बना के ऑलरेडी आप लोगों को समझाया हूँ, सेम टू सेम कॉपी करके समझा देना है, बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है। और चार नंबर में आ जाता है कि कौन सा पैनल में आप काम करके आ रहे हैं, इलेक्ट्रोथर्म में कर रहे हैं या इंडक्टोथर्म में कर रहे हैं, मतलब जो पैनल में आप काम किए हैं उसी पैनल का आपको नाम बताना है। तो आपसे क्या क्वेश्चन पूछेगा कि अगर सॉफ्ट वाटर गर्म हो रहा है तो कौन सा ट्रिपिंग आएगा, डीएम वाटर गर्म हो रहा है तो कौन सा ट्रिपिंग आएगा, डीएम वाटर अगर बंद हो जाएगा तो आपको किस तरह से पता चलेगा, और पैनल में कौन सा इंडिकेशन आप देखने के बाद आपको पता चल जाए कि हमारा डीएम वाटर बंद है या सॉफ्ट वाटर बंद है। या मान लीजिएगा फर्नेस में जो आपका टेम्परेचर सेंसर लगा हुआ रहता है तो टेम्परेचर सेंसर फर्नेस वाला कितना का लगा हुआ रहता है, देखिएगा ज़्यादातर आपका मैं बताया आप लोगों के सत्तर डिग्री का लगा हुआ रहता है। तो यही सब जो है एक दो ट्रिपिंग के बारे में पूछ लेगा और इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछेगा। अभी पाँच नंबर में आ जाता है जो मेन इम्पोर्टेंट चीज़ है, इसके ऊपर आपको बिल्कुल भी नहीं डाउट रखना है। इसके ऊपर कम से कम नहीं भी होगा, मैं छः से सात वीडियो बना के ऑलरेडी आप लोगों को समझाया हूँ कि जो ईओटी ओवरहेड क्रेन है, ठीक है, तो इसमें जो आपका रेजिस्टेंस बॉक्स रहता है, रेजिस्टेंस बॉक्स का कनेक्शन हम लोग किस तरह से करते हैं, मतलब जो आपका डी, ई और एफ है ये किसके साथ कनेक्शन होता है, ये रोटर के साथ कनेक्शन दिया हुआ रहता है, ठीक है। तो जो हम लोगों को D one, E one, F one ये कितना नंबर रेजिस्टेंस कॉन्टेक्टर में कनेक्शन करना पड़ता है, रेजिस्टेंस बॉक्स का कनेक्शन हमको थोड़ा बना के समझाइए। इसके ऊपर बिल्कुल भी डाउट नहीं रखना है। अभी के डेट में कम से कम सौ दो सौ फ्रेंड को यही सेम क्वेश्चन पूछा है, तो इसीलिए मैं सोचा कि आप लोगों को भी बता देता हूँ। बस इतना ही, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, मान लीजिएगा सात आठ साल में तो इतना एक्सपीरियंस हो जाता है, ठीक है। उससे पहले क्या होगा, किसी के पास पाँच साल एक्सपीरियंस है तो ये सब के ऊपर क्या होता है कि ठीक से बता नहीं पाता है। कोई फ्रेंड ऐसा भी है कि काम तो बहुत अच्छा से कर लेता है लेकिन ठीक से इंटरव्यू में बोल नहीं पाता है। तो अगर आप मेरे पास ड्यूटी करना के लिए आ रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है।
एकदम फ्री माइंड में आपको इंटरव्यू देना है, जो भी आप जानते हैं क्लीन बताना है, मुंह से बोलना है यार, ऐसे दूसरा कहीं से तो हम लोग बोलते नहीं है, ठीक है। तो यही समझाना है। और जितना सारा फ्रेंड मान लीजिएगा कॉन्ट्रैक्ट में ड्यूटी कर रहे हैं तो उसके बारे में मैं ऑलरेडी बताया हूँ कि उसको तो डायरेक्ट बाईस हज़ार या चौबीस हज़ार पेमेंट मिलेगा, लेकिन कंपनी की तरफ से कुछ फैसिलिटी नहीं मिलता है। और मेरे पास आइएगा तो कंपनी की तरफ से आपको फैसिलिटी भी मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप का कंटेंट बनाता रहता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। नमस्कार, जय हिंद।